Hello friends, B.Sc की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का एक बार फिर से मोस्ट वेलकम है। और आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे B.Sc सेकेंड ईयर Botany का फर्स्ट सेमेस्टर है diversity of angiosperm systematic developments and reproduction. और इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं जो आपका सेकंड चैप्टर आता है नोमेनक्लेचर, उसको मैं कंप्लीट करा चुका हूं, जिसके अंदर हमने दो टॉपिक्स को कवर किया, बाइनोमियल नोमेनक्लेचर और ICBN international code of botanical nomenclature. इन दोनों टॉपिक्स को मैं कवर कर चुका हूं। अगर आपको ये वीडियो चाहिए तो आप चैनल के अंदर जाएंगे, आपको एक अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगा, या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा। जैसे ही आप उस लिंक पर प्रेस करेंगे आप उस प्लेलिस्ट तक पहुंच जाएंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम स्टार्ट कर रहे हैं थर्ड चैप्टर। थर्ड चैप्टर है आपका वेरियस सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन, जिसके अंदर हम आज डिस्कस करेंगे Bentham एंड hooker के क्लासिफिकेशंस के बारे में। वेरियस सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन के अंदर आप पढ़ेंगे artificial system of classifications, natural system of classification, जैसे for example Bentham and Hooker का क्लासिफिकेशन, ये नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन है। उसके बाद आप पढ़ेंगे फाइलोजेनेटिक सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन। तो बीएससी के स्टूडेंट्स के लिए Bentham एंड hooker का classification one of the most important है। लॉन्ग क्वेश्चन में हर साल एग्जाम पेपर में पूछा जाता है। अगर आप अपना सोल्ड पेपर उठाकर देखें तो लगभग ये हर यूनिवर्सिटी में एग्जाम पेपर में हर साल पूछा जाता है। तो इसको अपने माइंड में सेटअप करना है कि ये क्वेश्चन हमें किसी भी तरीके से याद करना है। और हमें अगर ये लॉन्ग क्वेश्चन में जैसे साढ़े सात नंबर या दस number according to your examination pattern में आता है, ठीक है, ये डिपेंड करता है कि आपका एग्जाम पैटर्न कितना है, तो हमेशा जब भी आएगा लॉन्ग क्वेश्चन में ही आएगा। तो हमें इसे कितना एक्सप्लेन करना है ताकि हमें अच्छे मार्क्स मिल सके। अगर साढ़े सात नंबर का है तो एटलीस्ट हम सात नंबर कंसीड कर सके, कंज्यूम कर सकें। तो हमें उस लेवल के नोट्स बनाने हैं, उस लेवल पर हमें याद करना है। और उस लेवल पर जैसे इसके सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे इंट्रोडक्शन के बारे में, तो हमें इंट्रोडक्शन में कितना एक्सप्लेन करना है। फिर उसके बाद हम इसके क्लासिफिकेशन का एक आउटलाइन देंगे, आउटलाइन के बाद फिर हम उसको एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। इसके मेरिट्स एंड डीमेरिट्स को भी कंप्लीट करेंगे क्योंकि वो, वो भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इनके जितने भी टॉपिक्स हैं इस क्लासिफिकेशन से रिलेटेड, उन सभी को मैं यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ और साथ में हम नोट्स भी बनाएंगे। दोस्तों Bentham एंड hooker दोनों के दोनों साइंटिस्ट हैं, दोनों के दोनों एक फ्रेंड भी हैं। और इन्होंने क्या किया, इन्होंने royal botanical garden at Kew जो कि इंग्लैंड में स्थित है, वहां पर इन्होंने काफ़ी सारे इन्वेंशंस किए और एक नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन दिया जो कि पूरे वर्ल्ड में एक्सेप्टेबल है। पूरे एशिया, यूरोप, हर जगह लगभग ये एक्सेप्टेबल है। और इन्होंने इसके अंदर कितनी फैमिलीज हैं, कितने जेनेराज हैं, कि-, कितने स्पीसीज हैं, उसके बारे में हम धीरे-धीरे इसमें इस वीडियो के अंदर हम नोट करेंगे। आप देखेंगे लगभग 202 फैमिलीज हैं और लगभग 97,205 स्पीसीज हैं। और इन्होंने किस बुक में पब्लिश किया, जेनेरा प्लांटेरम नाम की एक बुक में 3 वॉल्यूम में इसको पब्लिश किया था। तो ये इसलिए पूरी तरीके से नेचुरल सिस्टम था, पूरी तरीके से मतलब कि प्राकृतिक क्लासिफिकेशन था। तो इसी को हम अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
चलिए दोस्तों हेडिंग डाल लीजिए Bentham and Hooker system of classification of angiosperm, जिसमें सबसे पहले आप हेडिंग डालेंगे इंट्रोडक्शन। दोस्तों Bentham एंड hooker ने जो क्लासिफिकेशन दिया था वो एंजियोस्पर्म प्लांट्स के लिए दिया था, यानी कि ऐसे प्लांट जिसमें फ्लावर्स पाए जाते हैं, यानी कि फ्लावरिंग प्लांट्स के लिए ये क्लासिफिकेशन आया। दोस्तों एक बात आपको अच्छी तरह से पता है कि क्रिप्टोगेमी के अंदर वो प्लांट्स रखे गए हैं जिनमें फ्लावर्स एब्सेंट होते हैं, यानी कि नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स को क्रिप्टोगेमी के अंदर रखा गया है और फ्लावरिंग प्लांट्स को जो है फेनेरोगेमी के अंदर रखा गया है। तो ये क्लासिफिकेशन फेनेरोगेमी यानी कि एंजियोस्पर्म या फिर आप कह सकते हैं seeded plant, seed bearing plant, ऐसे प्लांट जिसमें बीज बनते हैं, ये क्लासिफिकेशन उनके लिए है। दोस्तों इन्होंने जो, जॉर्ज Bentham एंड hooker ने इस क्लासिफिकेशन को करते हुए प्लांट्स के मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर को लिया, उनके नेचुरल सिमिलरिटीज और डिसिमिलरिटीज के बेस पर ये क्लासिफिकेशन दिया था। उन्होंने प्लांट के हैबिट एंड हैबिटेट को इंक्लूड नहीं किया था, ठीक है, उनके फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप को नहीं देखा था। तो इसीलिए ये क्लासिफिकेशन पूरी तरीके से नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन कहलाता है, जिसके अंदर आप हेडिंग डालेंगे सबसे पहले introduction. George Bentham and Joseph Hooker, two great English scientist associated with the Royal Botanical Garden at Kew. दोस्तों ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट बोटेनिकल गार्डन है जो कि इंग्लैंड में स्थित है, Royal Botanical Garden at Kew. Adopted a very comprehensive system of classification in their Genera Plantarum. दोस्तों ये जेनेरा प्लांटेरम बुक के अंदर इस, इस क्लासिफिकेशन को पब्लिश किया गया था। And according to this system of classification the plant kingdom, kingdom comprises 97,205 species of seeded plant included in 200 orders of families. दोस्तों ये इंट्रोडक्शन के अंदर आएगा पॉइंट, और बाकी ये पॉइंट्स भी आप नोट करेंगे, इसको पॉइंट वाइज लिखेंगे। This was proposed by this book, किस बुक के अंदर प्रपोज किया गया था? जेनेरा प्लांटेरम के अंदर ये प्रपोज किया गया था 3 वॉल्यूम्स के अंदर, ठीक है। ये जो क्लासिफिकेशन दिया था ये जेनेरा प्लांटेरम बुक के अंदर और 3 वॉल्यूम में इसको प्रपोज किया गया था। And it complete in 21 years, ये 21 ईयर्स में कंप्लीट हुआ, which is the original and important gift of Britain. दोस्तों ये ब्रिटेन का एक इंपॉर्टेंट और ओरिजिनल गिफ्ट है पूरे वर्ल्ड के लिए, ठीक है। ये पूरे वर्ल्ड में वैलिड है, वर्ल्ड ने इसको एक्सेप्ट किया है, नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन है। And it based on principle of species stability. दोस्तों ये जातियों के स्थायित्व सिद्धांत को भी ये इसके ऊपर भी ये बेस्ड है पूरी तरीके से, ठीक है। एंड इट डिस्क्राइब 202 फैमिलीज, इसके अंदर 202 फैमिलीज हैं। And they describe around 97,205 species of seeded plant. जितने भी सीड बियरिंग प्लांट है लगभग nine ninety seven thousand two hundred five species. आप समझ सकते हैं कि कितना ब्रीफ इन्होंने इसको अच्छे से स्टडी किया था। And they divided seed plant और, और फेनेरोगेमी इनटू 3 क्लासेस। इन्होंने क्या किया, जितने भी एंजियोस्पर्म प्लांट थे यानी कि फेनेरोगेमी प्लांट्स थे उनको 3 क्लासेस में इसको डिवाइड किया, डाइकोटिलिडन्स, जिम्नोस्पर्मी, मोनोकोटिलिडन्स। अब इनके फीचर्स क्या हैं इसको हमें अब सबसे पहले समझना होगा। दोस्तों आपको सबसे पहले इंट्रोडक्शन के अंदर इतना सब कुछ इंक्लूड करना है और उसके बाद आप क्लासिफिकेशन का एक आउटलाइन दे सकते हैं, ठीक है। आउटलाइन आपको अगर अच्छे से याद होगा तो मैं कहता हूं कि आपके कंप्लीट मार्क्स मिलेंगे, ध्यान रखना आउटलाइन सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो ये जो देख रहे हैं एग्जामिनर हमेशा जब भी देखता है आउटलाइन को देखते ही वो समझ जाता है कि आपने आगे एक्सप्लेन क्या किया होगा। तो फेनेरोगेम सीडेड प्लांट को 3 क्लासेस में डिवाइड किया गया, डाइकोटिलिडन्स, जिम्नोस्पर्मी, मोनोकोटिलिडन्स।
डाइकोटिलिडन्स यानी कि डाइकोट्स प्लांट जो होते हैं जिनके अंदर, जिनकी लीफ के अंदर रेटिकुलेट वेनेशन होता है, जिसके अंदर नेट लाइक, आपने देखा होगा लीफ के अंदर पूरी तरीके से नेट लाइक वेन्स फैली रहती है, उनको हम रेटिकुलेट वेनेशन कहते हैं। टू कोटिलिडन्स है इनके अंदर, इसके एम्ब्रियो के अंदर टू कोटिलिडन्स है, इनका रूट जो है टैप रूट होता है, ठीक है, यहाँ पर टी कर लेंगे। तो दोस्तों डाइकोटिलिडन्स के काफ़ी सारे अगर आप फीचर्स निकालें तो भी निकल जाएगा। हमारा मेन फीचर्स डाइकोटिलिडन्स नहीं है, हमारा मेन फीचर्स है कि हमें किन किन बेस पर इसको जो है क्लासीफाई किया गया था, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास सीडेड प्लांट को उन्होंने थ्री क्लासेस में दिया, डाइकोटिलिडन्स, जिम्नोस्पर्म, मोनोकोटिलिडन्स। तो अभी जितने भी बेसिक फीचर्स है, कुछ ऐसे फीचर्स भी होंगे जो कि आपको नहीं पता होंगे। तो जब हम फैमिली स्टार्ट करने से पहले जितने भी basic superior ovary, sepals, petals और यहाँ पर जितना भी इनफ्लोरेसेंस होता है उन सभी को मैं अच्छे से उनके जितना भी बेसिक नॉलेज है सबसे पहले उनके ऊपर वीडियोस बनाऊंगा, फिर उसके बाद ही हम फैमिलीज पर वहाँ पर फैमिलीज को कवर करेंगे, ठीक है। तो अभी हमने यहाँ पर नोट किया है introduction of Bentham and Hooker classification, इसको सबसे पहले आप नोट करेंगे, फिर उसके बाद हम डिस्कस करेंगे दोस्तों क्लासिफिकेशन के आउटलाइन के बारे में। सबसे पहले आप इसको फटाफट नोट कीजिए। चलिए दोस्तों हेडिंग डाल लीजिए आउटलाइन ऑफ क्लासिफिकेशन। दोस्तों ये है आपके सामने Bentham एंड hooker के क्लासिफिकेशन का आउटलाइन। अब आप सोच रहे होंगे सर हमें क्या इतना याद करना पड़ेगा? नहीं, अगर आप एक बीएससी के स्टूडेंट हैं तब आपको यहाँ पर सीरीज तक एक्सप्लेन करना पड़ेगा, ठीक है। आपको ऑर्डर्स वगैरह या फैमिलीज वगैरह का नाम याद रखने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आप एमएससी के स्टूडेंट हैं तब आपको ऑर्डर्स और फैमिली इन दोनों को याद करना पड़ेगा, ठीक है। एटलीस्ट आप ऑर्डर्स तो याद करेंगे, फैमिलीज आप यहाँ पर नंबर्स में याद कर लेंगे कि किस ऑर्डर्स के अंदर कितनी फैमिलीज हैं, तब आपका ये एमएससी का एक लॉन्ग क्वेश्चन कंप्लीट होगा। लेकिन अगर आप बीएससी के स्टूडेंट हैं तब आपको कितना एक्सप्लेन करने की जरूरत है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, इसको ध्यान से समझने की कोशिश करना कि आपको कितना एक्सप्लेन करना है ताकि आपको अच्छे मार्क्स मिले, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। Phanerogams plant, phanerogams seeded plant, ऐसे प्लांट जिनमें फ्लावर्स पाए जाते हैं उनको फेनेरोगेम्स प्लांट कहा जाता है। तो ये फ्लावरिंग प्लांट्स का क्लासिफिकेशन दिया था Bentham एंड hooker ने। उन्होंने क्या किया, उन्होंने इन प्लांट्स को थ्री क्लासेस में डिवाइड किया, डाइकोटिलिडन्स, जिम्नोस्पर्मी, मोनोकोटिलिडन्स, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों डाइकोटिलिडन्स के फीचर्स क्या हैं, जिम्नोस्पर्मी के फीचर्स क्या हैं, मोनोकोटिलिडन्स के फीचर्स क्या हैं, ये सब आपको बीएससी के, बीएससी के अगर आप स्टूडेंट हैं ये सब आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा। उसके बाद डाइकोटिलिडन्स ने को जो है फर्दर थ्री सब क्लासेस में डिवाइड किया गया है, पॉलीपेटेली, गैमोपेटेली, मोनोक्लेमाइडी, ठीक है। इनके फीचर्स भी आपको लिखने पड़ेंगे। फिर उसके बाद इस पॉलीपेटली को थ्री सीरीज में डिवाइड किया गया है, थैलेमीफ्लोरी, डिस्कीफ्लोरी, कैलिसीफ्लोरी, इसके फीचर्स भी आपको लिखना पड़ेगा और इसके अंदर कितने ऑर्डर्स हैं और कितनी फैमिलीज हैं उसका नंबर लिखना पड़ेगा, आपको याद नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको एक्सप्लेनेशन देना है, ठीक है। तो अभी के लिए देखिए दोस्तों, सबसे पहले जैसा कि मैंने आपको कहा कि फेनेरोगेम सीडेड प्लांट या स्पर्मेटोफाइट्स या ऐसे प्लांट जिसमें फ्लावर्स पाए जाते हैं, या फिर सीड बियरिंग प्लांट्स होते हैं, उनको Bentham एंड hooker ने क्या किया, थ्री क्लासेस में डिवाइड किया, डाइकोटिलिडन्स, जिम्नोस्पर्मी, मोनोकोटिलिडन्स। दोस्तों यहाँ पर ये जो डाइकोटिलिडन्स हैं, यही इसमें सब, इसका जो सबसे ज़्यादा जो ब्रॉड है वो यही है डाइकोटिलिडन्स। ये सबसे ब्रॉड क्लास है और इसी को हमें समझना होता है। इसी के अंदर सबसे ज़्यादा ऑर्डर्स हैं और इसी के अंदर सबसे ज़्यादा फैमिली है। जिम्नोस्पर्मी को आपको बिल्कुल भी याद करने की ज़रूरत नहीं है, इसको आप स्किप कर दें तो बेटर होगा। इसके अंदर सिर्फ थ्री क्लासेस हैं, आप देखेंगे निटेसी, साइकेडेसी एंड कोनिफरेसी, ये तीन ऐसी फैमिलीज हैं ओनली, ठीक है, जिसको आप याद कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते। मोनोक्लेमाइडी के अंदर सेवन सीरीज हैं जो कि मैंने यहाँ पर लिख दिया है, ठीक है, और इसको याद करने का ट्रिक भी मैं आपको बहुत ज़बरदस्त बताने वाला हूँ, डोंट वरी। तो सिर्फ यहाँ पर हमारे सामने जो टारगेट है वो है डाइकोटिलिडन्स, ठीक है। डाइकोटिलिडन्स के फीचर्स क्या हैं, जैसा कि मैंने आपको कहा इनके एम्ब्रियो में दो कोटिलिडन्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, इनके एम्ब्रियो में दो कोटिलिडन्स प्रेजेंट है, इनकी लीफ में रेटिकुलेट वेनेशन पाया जाता है, टैप रूट सिस्टम पाया जाता है। तो ये इसके कुछ जनरल फीचर्स होते हैं डाइकोट्स प्लांट के, ठीक है। इनके अंदर जितने भी प्लांट्स हैं सब के सब डाइकोट्स हैं। अब हमें सबसे पहले इसी को टारगेट करके चलना पड़ेगा कि इसको क्लासीफाई करना होगा। तो डाइकोटिलिडन्स के अंदर कितनी, ये जैसे कि आपको पता है डाइकोटिलिडन्स क्या है, एक क्लास है, ठीक है, फेनोरोगेम्स की एक क्लास है। अब इसको फर्दर थ्री सब क्लासेस में डिवाइड किया गया, पॉलीपेटेली, गैमोपेटेली, मोनोक्लेमाइडी। दोस्तों पॉलीपेटेली वो क्लास है जिसके अंदर ऐसे प्लांट्स रखे गए जिनके फ्लावर्स जो के जो पेटल्स होते हैं वो फ्री रहते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा कुछ फ्लावर्स के जो पेटल्स हैं वो फ्री रहते हैं, कुछ के फ्यूज रहते हैं, ठीक है। तो ऐसे फ्लावर्स जिनके पेटल्स फ्री हैं उनको पॉलीपेटली कहा गया और उसके अंदर जो है उन सभी प्लांट्स को अलग से यहाँ फर्दर सीरीज में डिवाइड किया, ऑर्डर में और फैमिली में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद आता है गैमोपेटेली। पॉलीपेटली के बारे में पता चल गया। गैमोपेटली का मतलब वो वो फ्लावर आते हैं या फिर ऐसे प्लांट आते हैं जिनके फ्लावर्स फ्यूज रहते हैं, उनके जो पेटल्स होंगे वो फ्यूज रहते हैं, तो इसलिए इनका नाम रखा गया है गैमोपेटली। मोनोक्लेमाइडी वो क्लास है जिसके अंदर पेटल्स और कैलिक्स में कोई डिफरेंशिएशन नहीं होता, कौन सा कैलिक्स है कौन सा पेटल्स है कुछ नहीं पता चलता, ठीक है। इसको फर्दर एट सीरीज में डिवाइड किया। तो अभी हमें पॉलीपेटली के ऊपर फोकस करना पड़ेगा। पॉलीपेटली जो सब क्लास है दोस्तों, इसको थ्री सीरीज में डिवाइड किया, थैलेमीफ्लोरी, डिस्कीफ्लोरी, कैलिसीफ्लोरी। थैलेमीफ्लोरी के फीचर्स क्या हैं दोस्तों, अभी मैं अभी इसको अलग से लिखवाऊंगा, डोंट वरी, बट अभी के लिए आप इतना समझ सकते हैं कि जिनमें पेटल्स और स्टेमन से होता है वो हाइपोगाइनस होते हैं, ठीक है। डिस्कीफ्लोरी के अंदर वो वो आते हैं, वो ऐसे फ्लावर्स आते हैं, a disc is present below the ovary, मतलब जो फ्लावर के अंदर जो ओवरी प्रेजेंट होती है, ठीक है, उसके नीचे डिस्क प्रेजेंट होता है, ठीक है। A disc is present below the ovary, ovary के नीचे डिस्क प्रेजेंट होता है। कैलिसीफ्लोरी के अंदर आप देखेंगे calyx with united sepals, calyx जो होता है वो सेपल्स के साथ जुड़ा रहता है, यूनाइटेड होता है। एंड पेटल एपिगाइनस और ओवरी जो होती है इन्फीरियर होती है, ठीक है। ये जो बेसिक टर्म्स होते हैं ओवरी सुपीरियर इन्फीरियर, इनका क्या मतलब होता है, ये सब मैं इसके ऊपर एक अलग से वीडियो बनाने वाला हूँ, डोंट वरी। तो थैलेमीफ्लोरी, डिस्कीफ्लोरी, कैलिसीफ्लोरी, ये सब जो है इसकी क्या है, इस सब क्लास की ये सब सीरीज़ है, ठीक है। अब इस सीरीज़ के अंदर ये जो थैलेमीफ्लोरी है इसके अंदर कितने ऑर्डर्स हैं, इसके अंदर 6 ऑर्डर्स हैं, 34 फैमिलीज़ हैं। आपको बताना चाहूँगा जब मैं बीएससी सेकेंड ईयर में था तो मैंने ये ऑर्डर्स अच्छे से याद कर लिए थे, यानी कि बीएससी में ही मैंने इन सभी ऑर्डर्स को याद किया था। इवन मैंने जैसे ये रेनेलीज हैं तो इसके अंदर रेननकुलेसी फैमिली है तो एक फैमिली का एग्जाम्पल भी याद किया था, यानी कि हमने ये तो याद किया ही था ऑर्डर, साथ में उसके एक एग्जाम्पल के लिए एक फैमिली भी याद किया था। मतलब हमने इसको पूरी तरीके से अच्छे से याद कर लिया था। कुछ हमने ट्रिक्स निकाली थी, कुछ हमने विजुअलाइजेशन की पर्पज से हमने पूरा याद कर लिया था बीएससी के अंदर, ठीक है। लेकिन आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, आपको जितना मैं आपको यहाँ पर लिखवाऊंगा आप उतना ही लिखेंगे, ठीक है। तो ये जो थैलेमीफ्लोरी है दोस्तों, इसके अंदर 6 ऑर्डर्स एंड 34 फैमिलीज आती हैं। आपको सिर्फ इतना नोट करना है, ठीक है। आप चाहें तो ऑर्डर्स भी नोट, अगर आप एमएससी के स्टूडेंट हैं तो आप इसके अंदर जो 6 ऑर्डर्स हैं आप उसको नोट कर सकते हैं। Ranales, Parietales and Polygyny, Polygalinae and Carpophilinae and Guttiferales and Malvales, ठीक है। उसके बाद आता है दोस्तों डिस्की फ्लोरी। डिस्की फ्लोरी के अंदर आप देखेंगे, इसके अंदर मैंने क्या मेन फीचर्स बताया कि इसमें जो ओवरी होती है उसके नीचे डिस्क प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब इसके अंदर 4 ऑर्डर्स आते हैं एंड, एंड 22 फैमिलीज हैं। 4 ऑर्डर्स कौन कौन से हैं आप देख सकते हैं, Geraniales, Olecales and Cistrales and Sapindales. उसके बाद आता है दोस्तों कैलिसीफ्लोरी। कैलिसीफ्लोरी के अंदर मैंने मेन फीचर्स क्या बताया, calyx you with united sepals, calyx sepals और, और कैलिक्स जो होते हैं आपस में यूनिटेड होते हैं, जॉइंटेड रहते हैं। पेटल इनका एपिगाइनस होता है और ओवरी इन्फीरियर होती है। ऑफ्टन अक्सर आप देखेंगे इनके अंदर जो ओवरी होगी वो इन्फीरियर रहती है। अब इसके अंदर जो ऑर्डर्स हैं वो 5 ऑर्डर्स रखे गए हैं। रोजेल्स जिसके अंदर फैमिली आती है रोजेसी, मिर्टेल्स जिसके अंदर फैमिली आती है मिट्रेसी, मतलब ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। अभी ऐसा नहीं है कि रोजेल्स के अंदर सिर्फ रोजेसी फैमिली है, और भी फैमिली हो सकती हैं, ठीक है। तो हमें याद रखना है कि इसमें 5 ऑर्डर्स हैं एंड 27 फैमिलीज हैं इस, इस पर्टिकुलर सीरीज के अंदर, कैलिसीफ्लोरी के अंदर, ठीक है। ऑर्डर आप याद कर सकते हैं अगर आप एमएससी के स्टूडेंट हैं, Rosales, Myrtales and Pasifierales and Ficoidales and Umbellales, जिसके अंदर अम्बलीफेरी फैमिली आती है। तो मतलब हमने साथ में एक एक एग्जाम्पल, एक एक फैमिली का एग्जाम्पल भी याद किया था। उसके बाद आता है दोस्तों गैमोपेटेली। गैमोपेटेली मैंने आपको कहा पेटल्स फ्यूज रहते हैं, ठीक है। और इसको जो है फर्दर 3 सीरीज में डिवाइड किया गया, इन्फरी, हेट्रोमरी एंड बाइकार्पिलेटी, ठीक है। इन्फरी जिसके अंदर जो ओवरी होती है वो इन्फीरियर होती है, इसके अंदर आप ऑर्डर याद कर सकते हैं रूबियल्स, एस्ट्रेल्स एंड कंपेनेल्स। उसके बाद आता है दोस्तों हेट्रोमरी, सेकंड सीरीज है गैमोपेटेली की हेट्रोमरी। हेट्रोमरी के अंदर जो ऑर्डर्स है एरिकेल्स, प्राइमेल्स एंड एबेनोलेज। इसके अंदर इसके फीचर्स क्या है, ओवरी सुपीरियर होती है, कार्पल मोर देन 2, दो से ज़्यादा कार्पल्स होते हैं। उसके बाद आता है दोस्तों बाई कार्पलेटी। बाई कार्पलेटी के अंदर आप ऑर्डर देखेंगे 4 ऑर्डर्स हैं इसके अंदर, आप यहाँ पर नोट कर सकते हैं Niteniales and Polemoniales and Personales and Lamiales. Ovary इनके अंदर सुपीरियर होती है।
तो ये है दोस्तों गैमोपेटेली के अंदर सीरीज। यहाँ पर बीएससी के जो स्टूडेंट है उनको सिर्फ इतना याद करने की ज़रूरत है कि इनके अंदर कितने ऑर्डर्स हैं और कितनी फैमिलीज हैं, उनके नंबर्स याद रख लें, ठीक है। बाकी मेन मेन जो फीचर्स है वो भी आपको जस्ट मैं लिखवाने वाला हूँ। जैसा कि मैंने आपको बताया सिर्फ ये आउटलाइन है जो कि आपको एक बेसिक आइडिया दे कि आखिर Bentham एंड hooker का क्लासिफिकेशन किस तरह से है और कैसे आप किसी भी स्पीसीज को पूरी तरीके से क्लासीफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी आपने हमने देखा कि डाइकोटिलिडन्स क्लास को थ्री सब क्लासेस में डिवाइड किया गया था, ठीक है, और जिसमें हमने पॉलीपेटेली को देख लिया है, गैमोपेटेली को देख लिया है। अब हमारा तीसरा टॉप, तीसरी जो सब क्लास है वो है मोनोक्लेमाइडी। मोनोक्लेमाइडी के अंदर दोस्तों इसको एट सीरीज में डिवाइड किया गया है। एट सीरीज़ के अंदर आप देखेंगे पहली सीरीज़ है कर्व एम्ब्री, उस, उस, अब इसके अंदर कितने ऑर्डर्स हैं, कितनी फैमिलीज है, इसको उसको फर्दर डिवाइड किया गया है, ठीक है, वो हमें याद करना होगा। तो फर्स्ट है इसमें, फर्स्ट सीरीज़ है इसके अंदर कर्व एम्ब्री, सेकंड है Multivulati Aquatici, Multivulati Terrestri and micro embryony, Daphnales and Achlamydospory, unisexuals and Abnormali. तो ये एट सीरीज़ हैं इसके अंदर, ठीक है, जिसको आप याद कर सकते हैं। उसके बाद फाइनली हमने देख लिया ये डाइकोटिलिडन्स का हमने पूरा क्लासीफाई कर लिया। अब ये जो जिम्नोस्पर्मी आता है, जैसे कि मैंने आपको कहा इसके अंदर ओनली थ्री फैमिलीज हैं, आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। निटेसी है एंड कॉनिफरेसी है, ठीक है, और इसमें साइकेडेसी है, ये तीन फैमिली है। साइकेडेसी के अंदर क्या आएगा, साइकस आएगा, ठीक है। निटेसी के अंदर क्या आएगा, निटेल्स, जिसके अंदर ऑर्डर निटेल्स आता है। तो जिम्नोस्पर्म का क्लासिफिकेशन ये भी आपका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपने बीएससी फर्स्ट ईयर में ज़रूर पढ़ा होगा। उसके बाद आता है दोस्तों मोनोकोटिलिडन्स। हमारी जो पहली जो थर्ड क्लास है मोनोकोटिलिडन्स, जिसके एम्ब्रियो के अंदर सिर्फ एक कोटिलिडन पाया जाता है। तो मोनोकोटिलिडन्स के अंदर अब इसके अंदर वेनेशन आप देखेंगे तो पैरेलल वेनेशन दिखाई देता है। हमने यहाँ पर रेटिकुलेट वेनेशन देखा था लीफ के अंदर, जिसमें एक पूरा जाल था वेन का, बट यहाँ पर आप देखेंगे तो पैरेलल वेनेशन दिखाई देगा। इसको भी फर्दर सेवन सीरीज में डिवाइड किया गया था, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल माइक्रोस्पर्मी, ठीक है, ये सीरीज का नाम microspermy, epigyny, coronary, calycinae, nudiflorae, apocarpy, glumaceae. दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं सेवन सीरीज, इसको हमने याद करने का क्या-क्या ट्रिक्स निकाला था ये मैं आपको बता देता हूँ, पूरी ईमानदारी के साथ आपको बताता हूँ क्योंकि मैंने इसको किस तरीके से विजुलाइज करके याद किया था। दोस्तों मैंने एक कहानी बनाई थी इसको याद करने के लिए। मैं एक जंगल में जाता हूँ, मुझे उस जंगल में दिखाई देते कुछ छोटे-छोटे स्पोर्ट्स दिखाई देते हैं, तो वो स्पोर्ट्स छोटे हैं, छोटे का मतलब माइक्रो, तो मैंने वहाँ पर उस उनका नाम रख दिया है माइक्रोस्पोर्स। तो उस माइक्रोस्पोर से ये वर्ड याद आ गया मुझे, माइक्रोस्पर्मी, ठीक है। पहला पॉइंट मुझे नोट हो गया। देखो आज भी मुझे बहुत अच्छी तरीके से याद है, वो विजुअलाइजेशन इतनी खतरनाक थी कि मुझे आज भी अच्छे से याद है और मैं अच्छे से बता भी रहा हूँ। माइक्रोस्पर्मी मैंने उसका नाम रख, उस माइक्रोस्पोर का नाम रख दिया मैंने माइक्रोस्पर्मी। अब मैं आगे बढ़ा तो जिस माइक्रो, जिस पेड़ से वो माइक्रोस्पोर गिरे हुए थे उस पेड़ का नाम रख दिया मैंने इपीगाइनी।
इसी तरीके से उस, उस पेड़ के जस्ट किनारे पर था दोस्तों तालाब, उस तालाब का नाम मैंने रख दिया कोरोनेरी। उसके बाद उस तालाब के जस्ट किनारे पर मछली पकड़ने का एक जाल था, एक नेट था, जिसका नाम मैंने रख दिया कैलिसिनी। तो इस तरीके से हमने क्या देखा, स्टार्टिंग में जो माइक्रोस्पोर्स मिले उसका नाम मैंने रखा माइक्रोस्पर्मी, पेड़ का नाम एपीगाइनी, तालाब का नाम कोरोनेरी और जाल नेट का नाम मैंने रख दिया कैलिसिनी। यानी कि अभी भी अच्छे से याद है। पांचवा पॉइंट, उस तालाब के अंदर थ्री ब्रिटिश गर्ल स्विमिंग कर रही थी, मतलब ये मेरी विजुअलाइजेशंस थी जो कि आज भी याद है। न्यूडिफ्लोरी, एपोकार्पी, ग्लूमेसी, उन तीनों ल-, तीनों गर्ल्स का नाम जो कि ब्रिटिश गर्ल्स थी, ठीक है, उन तीनों का नाम ये था न्यूडिफेरी, एपोकार्पी, ग्लूमेसी। और ये बहुत अच्छे से याद है मुझे आज भी, ठीक है। ये मैंने अपने दोस्त को बताया था, मैंने आपको उसको बताया दोस्त देखो मैंने इस तरीके से विजुलाइज करके इस ट्रिक को याद किया, तो उसने भी इसी तरीके से याद किया, लेकिन उसका हार्मफुल इफेक्ट भी हुआ। एग्जाम पेपर में वो पूछने लगे अरे पेड़ का क्या नाम था, पेड़ का नाम बता फटाफट, क्या, क्या नाम था पेड़ का, मतलब वो भूल गया था पेड़ का क्या नाम था, तब बताना पड़ा उसको एपीगाइनी। तो मतलब आपको अच्छे से याद करना है, एक विजुअलाइजेशन पर्पस पर भी आप इसको याद कर सकते हैं, ठीक है। आप इसको रिपीट करते रहें, बार बार रिपीट करते रहें, आपको डेफिनेटली याद हो जाएगा। बाकी और भी कई सारे तरीके हैं, जैसे हम यहाँ पर पॉलीपेटेली, गैमोपेटेली एंड मोनोक्लेमाइडी, ये हमें याद करना है, तो हम इसको पहला अक्षर P G M, P G M से इसको याद कर सकते हैं। कुछ लोग इस तरीके से ट्रिक्स बनाते हैं, बट अपनी अपनी विजुअलाइजेशन पावर होती है कि आप किस चीज़ को कैसे याद करते हैं, ये आपको ही पता है, ठीक है। आपके बारे में मैं आपसे ज़्यादा नहीं जानता, तो आप अच्छे तरीके से समझ सकते हैं कि मैं इसको कैसे याद कर सकता हूँ, ये तरीका आप खुद ढूंढ सकते हैं, ठीक है। मैंने आपको बताया आप ऐसे याद कर सकते हैं, या विजुअलाइजेशन करके किसी चीज़ के दो नाम दे दीजिए। एक ही चीज़ के दो नाम देने से अगर आप एक नाम भूल जाते हैं तो दूसरा नाम आपको याद रहता है, जिसके कारण आप पहला नाम भी याद कर लेते हैं। ये होता है इंटरकनेक्शन लिंक, जो कि मैंने कई बार बताया हुआ है कि आप उसको कैसे याद करने के तरीके हैं। तो ये था पूरा आउटलाइन क्लासिफिकेशन का, इसको फटाफट आप नोट कीजिए। फ्रेंड्स, क्लासिफिकेशन का आउटलाइन देखने के बाद अब हम नोट करेंगे थ्योरेटिकल पोर्शंस, जिसके अंदर सबसे पहले हमने देखा कि क्लास डाइकोटिलिडन्स के थ्री सब क्लासेस हैं, पॉलीपेटेली, गैमोपेटेली एंड मोनोक्लेमाइडी। तो आइए देखते हैं पॉलीपेटेली के फीचर्स क्या हैं। पॉलीपेटेली मैंने आपको कहा इनके जो फ्लावर्स के पेटल्स होते हैं वो फ्री होते हैं, और इसे थ्री सीरीज़ में डिवाइड किया गया, थैलेमीफ्लोरी, डिस्कीफ्लोरी एंड कैलेसीफ्लोरी। ये जो दोस्तों थैलेमीफ्लोरी होती है, इसमें आपको क्या लिखना है थ्योरेटिकली, इसमें आपको लिखना है इनके जो फ्लावर्स होते हैं वो हाइपोगाइनस होते हैं, और इसमें जो इसका फर्स्ट ऑर्डर होता है वो रेनेल से स्टार्ट होता है और लास्ट ऑर्डर जो होता है वो, वो मालवेल्स है। बस आपको इतना लिखना है, ठीक है। आपको ज़्यादा फैमिली या ऑर्डर के नेम नहीं लिखने, आपको लिखना है फर्स्ट ऑर्डर स्टार्ट होता है रेनेल से, ठीक है, रेनेलीज से, एंड लास्ट ऑर्डर जो होता है वो मालवेल्स है, ठीक है। उसके बाद नंबर सेकंड है डिस्कीफ्लोरी। इसके बारे में आप लिखेंगे फ्लावर जो होता है वो हाइपोगाइनस होता है and a disc is present below the ovary, ovary के नीचे एक डिस्क प्रेजेंट होता है। ये ऑर्डर कहाँ से स्टार्ट होता है, जिरार्नियल से, एंड लास्ट इसका जो ऑर्डर है वो है सेपिंडेल्स, ठीक है।
उसके बाद आता है नंबर थर्ड सीरीज जो कि है कैलिसीफ्लोरी। कैलिसीफ्लोरी में आप क्या लिखेंगे, इसका features calyx with united sepals. दोस्तों जो सेपल्स होते हैं वो यूनिटेड होते हैं, संयुक्त होते हैं, जॉइंटेड रहते हैं कैलिक्स के साथ। एंड सेपल फर्स्ट ऑर्डर्स, अब इसका जो फर्स्ट ऑर्डर है वो है रोजेल्स और लास्ट ऑर्डर जो होता है वो है पैसिफ्लोरेल्स। आपको मतलब सभी ऑर्डर्स लिखने की जरूरत नहीं है, एक तो पहला ऑर्डर आप मेंशन करेंगे जो कि है रोजेल्स और एक लास्ट ऑर्डर मेंशन करेंगे जो कि है पैसिफ्लोरेल्स, ठीक है। उसके बाद आता है दोस्तों गैमोपेटेली नंबर सेकंड। अब हमने फर्स्ट क्लास, वहाँ पर हमने जो फर्स्ट सब क्लास है पॉलीपेटेली उसको हमने देख लिया है, उसकी सीरीज़ को भी देख लिया है, और अब हम देखेंगे गैमोपेटेली। सब क्लास गैमोपेटेली के अंदर क्या मेन फीचर्स है इसका, वो है कि इसमें जो पेटल्स पाए जाते हैं वो फ्यूज़ रहते हैं, ठीक है। इनके फ्लावर्स के अंदर जो पेटल्स होते हैं वो फ्यूज़ रहते हैं। और इसमें भी थ्री सीरीज़ हैं, पहली है इन्फ्री, सेकंड हिट्रोमरी एंड थर्ड है बाइकार्पिलेटी। इन्फ्री का मेन फीचर्स क्या है कि इनके अंदर जो ओवरी होती है वो इन्फीरियर होती है। इन, इन फ्लावर्स के अंदर जो ओवरी होती है वो इन्फीरियर होती है। फर्स्ट ऑर्डर इनका स्टार्ट होता है रोबियल से और लास्ट ऑर्डर जो होता है वो एस्ट्रेल से स्टार्ट होता है। नंबर सेकंड है दोस्तों हिट्रोमरी। हिट्रोमरी के अंदर इसका मेन फीचर्स क्या है इस क्लास का, तो इस सीरीज़ का मेन फीचर्स है दोस्तों ओवरी इसके अंदर सुपीरियर होगी, स्टेमेंस मेनी, कई सारे स्टेमेंस होते हैं और डबल विथ पेटल, पेटल के दो गुने होते हैं। कार्पल्स मोर देन टू, इनके अंदर जो कार्पल्स होते हैं दो से ज़्यादा होते हैं। एंड फर्स्ट ऑर्डर स्टार्ट होता है एरिकेल से और लास्ट ऑर्डर जो होता है खत्म होता है वो लेमियल से, ठीक है। सभी ऑर्डर्स मेंशन करने की जरूरत नहीं, एक फर्स्ट और एक लास्ट। उसके बाद आता है नंबर थर्ड सीरीज बाई कार्पेलेटी। बाई का मतलब होता है दोस्तों दो, कार्पेलेटी का मतलब कार्पेल्स, तो इसका मतलब इसमें दो कार्पल्स वाले हैं। ओवरी इसमें सुपीरियर रहती है, टू कार्पेल फर्स्ट, इसमें दो कार्पल्स होते हैं। फर्स्ट ऑर्डर इसका है दोस्तों जिरानियल्स और लास्ट ऑर्डर होता है दोस्तों लेमियल्स। उसके बाद थर्ड सब क्लास है दोस्तों मोनोक्लेमाइडी, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। मोनोक्लेमाइडी दोस्तों इसमें जो पेटल्स होते हैं वो एब्सेंट होते हैं, ठीक है। And it is divided into eight series, ये जो है एट सीरीज में डिवाइड है। पहला कर्व एम्ब्री, कर्व एम्ब्री की पहचान क्या है दोस्तों, इसमें जो एम्ब्रियो होता है वो कर्व्ड होता है, कर्व्ड का मतलब मुड़ा हुआ होता है, ठीक है। और ओव्यूल जिसमें होता है सिर्फ एक ओव्यूल पाया जाता है, तो इसको कहेंगे कर्व एम्ब्री, ये सीरीज होती है, ठीक है। सेकेंड सीरीज है दोस्तों मल्टीवुलेटी एक्वाटेसी, इसमें काफ़ी सारे ओव्यूल्स होते हैं, मल्टी का मतलब कई सारे, मल्टी वुलेटी यानी कि मल्टी ओव्यूल, इसमें मेनी ओव्यूल पाए जाते हैं। एक्वाटेसी यानी कि एक्वाटिक होते हैं, ठीक है, यानी कि जलीय। थर्ड पॉइंट है दोस्तों, थर्ड सीरीज है इसके अंदर मल्टीवुलेटी टेरेस्ट्री, यानी कि इसमें जो है मल्टीवुलेटी है यानी कि मेनी ओव्यूल्स हैं, और टेरेस्ट्री का मतलब वो जो है टेरेस्ट्रियल होते हैं। तो दो सीरीज हमने देख लिया दोस्तों, पहला है मल्टीवुलेटी एक्वाटेसी जिसमें हमने देखा कि कई सारे ओव्यूल हैं और वो एक्वाटेसी यानी कि वो जलीय हैं। दूसरी जो हमने जस्ट सीरीज देखी उसमें हमने देखा कि मल्टीवुलेटी है यानी कि बहुत सारे ओव्यूल है लेकिन ये जो है टेरेस्ट्रियल है यानी कि धरती पर रहने वाले मेनी ओव्यूल, ठीक है। फोर्थ सीरीज, और यहाँ पर फोर्थ सीरीज है वो है माइक्रो एम्ब्रियोनी। माइक्रो का मतलब होता है दोस्तों स्मॉल, एम्ब्रियो का मतलब आप समझ सकते हैं यानी कि इसमें स्मॉल एम्ब्रियो प्रेजेंट होता है, ठीक है। इस सीरीज के अंदर जितनी भी ऑर्डर्स या फैमिलीज आती हैं वो जो है प्लांट्स जो भी हैं वो है स्मॉल एम्ब्रियो रहेगा उसमें। डेफिनेटली इसमें जो है वन कार्पल्स रहेगा एंड वन ओव्यूल प्रेजेंट रहता है।
यहाँ पर हमारे सामने सिक्स सीरीज़ है दोस्तों, एक क्लेमाइडोस्पोरी। एक क्लेमाइडोस्पोरी के अंदर जो है वेरी इन्फीरियर यूनिलोक्यूलर और एक से तीन ओव्यूल इसके अंदर प्रेजेंट रहते हैं। सेवन्थ यूनिसेक्सुअल्स, ये जो सीरीज़, ये जो सीरीज़ है यूनिसेक्सुअल्स, इसमें जो है फ्लावर यूनिसेक्सुअल रखे गए हैं। उसके बाद एट सीरीज़ है ऑर्डिनिस एनोमली, एनोमली, इसके अंदर जो फैमिलीज़ ऑफ अनसर्टेन रिलेशनशिप, मतलब कि ऐसे फैमिलीज़ रखे गए हैं जिनका अनसर्टेन रिलेशनशिप है, अनसर्टेन मतलब अनिश्चित रिलेशनशिप, ठीक है। तो ये है दोस्तों मोनोक्लेमाइडी के फीचर्स, ये था गैमेपोटेली और ये है पॉलीपेटेली, ठीक है। पॉलीपेटेली के अंदर जितनी भी सीरीज़ है उनके फीचर्स हमने नोट कर लिए, इससे ज़्यादा आपको कुछ मेंशन करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आएगा जेमनोस्पर्मी और मोनोक्लेमाइडी, इसके थोड़े से फीचर्स आप मेंशन करेंगे और फिर फाइनली मेरिट एंड डीमेरिट लिख करके अपना क्वेश्चंस कंप्लीट करेंगे। सबसे पहले आप इसको फटाफट नोट करें। फाइनली ये वीडियो का लास्ट क्लिप है और लास्ट क्लिप के अंदर हम डिस्कस करते हैं Bentham एंड hooker की क्लासिफिकेशन की बची हुई कुछ क्लासेस के फीचर्स के बारे में, और फिर उसके बाद Bentham एंड hooker के जो क्लासिफिकेशन है उसके मेरिट और डीमेरिट पॉइंट्स, जो कि शॉर्ट क्वेश्चन में भी एग्जाम पेपर में कई बार पूछ ली जाती हैं, तो इसलिए यहाँ पर हम इसी को नोट करेंगे। तो आइए डिस्कस करते हैं। जैसे कि मैंने आपको कहा क्लास जिम्नोस्पर्मी में के अंदर थ्री फैमिलीज हैं, निटेसी, कॉनिफरी एंड साइकेडेसी, जिसके अंदर साइकस रखा हुआ है। तो ये तीन फैमिलीज आप वहाँ पर नोट करके लिख भी सकते हैं, ठीक है, या फिर स्किप भी कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। उसके बाद आता है दोस्तों क्लास मोनोकोटिलिडनी। मोनोकोटिलिडन क्लास के अंदर दोस्तों आप देखेंगे सेवन सीरीज होती हैं। These are further divide into seven series, Microspermae, Epigynae, Coronariae, Calycinae, Nudiflorae, Apocarpae, Glumaceae. ये सेवन सीरीज को याद करने का मैंने आपको टिक ट्रिक भी बताया था कि इसको कैसे याद कर लेंगे। जैसे कि मैंने आपको कहा माइक्रोस्पोर यानी कि माइक्रोस्पर्मी, पेड़ का नाम इपीगाइनी एंड कोरोना यानी सॉरी कोरोन कोरोनेरी जो होता है दोस्तों, ये जो है तालाब का नाम था और यहाँ पर ये तालाब के किनारे जो जाल था, नेट था मछली पकड़ने का, कैलिसिन इसका नाम हमने रखा था। बाकी न्यूडीफेरी, एपोकार्पी, ग्लोमेसी ये ब्रिटिश गर्ल्स का नाम था जो कि उस तालाब में स्विमिंग कर रही थी। तो मतलब इस तरीके से हमने एक विजुअलाइजेशन के बेस पर इसको याद कर लिया था, जो कि अभी भी याद है। तो आप भी इस तरीके से याद कर सकते हैं। इसके फीचर्स आप नोट करेंगे। माइक्रोस्पर्मी दोस्तों जो होता है ओवरी इसके अंदर इन्फीरियर होता है, सीड वेरी स्मॉल। इपीगाइनी के अंदर आप देखेंगे इसकी, इसके अंदर भी ओवरी इन्फीरियर है, बट इसमें जो सीड होता है वो लार्ज होता है। कोरोनरी वेरी ओवरी जो इसका है सुपीरियर है, कैलिसिनी के अंदर ओवरी सुपीरियर है। न्यूडीफेरी के अंदर आप देखेंगे ओवरी सुपीरियर है लेकिन पेरियंथ इसके अंदर एब्सेंट होता है। एपोकार्पी के अंदर देखेंगे इसमें जो कार्पल्स होते हैं वो फ्री हैं। ग्लूमेसी के अंदर आप देखेंगे पेरियंथ स्मॉल और स्केल लाइक होते हैं। तो ये है दोस्तों एक तरीके से जनरल फीचर्स जो कि आपको वहाँ पर लिखना पड़ेगा। मैंने आपको कहा कि आपको ऑर्डर फैमिलीज़ को लिखने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ उसमें कितना मेंशन करना है वो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ थियोरेटिकल के अंदर, ठीक है। अब फाइनली आप हेडिंग डालेंगे merits and demerits of Bentham and Hooker classification. तो दोस्तों इसकी क्लासिफिकेशन की सबसे पहले आप नोट करेंगे मेरिट्स वाले पॉइंट्स, जैसे कि it is natural system of classification. ये जो है नेचुरल सिस्टम है, इसमें फाइलोजेनेटिक नहीं है, आर्टिफिशियल नहीं है, ये जो है नेचुरल है, यानी कि प्लांट के मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर के बेस पर, उनकी नेचुरल डिसिमिलरिटीज सिमिलरिटीज़ के बेस पर दिया गया है। उसके बाद it is very suitable for practical purpose, ये प्रैक्टिकल पर्पस से काफ़ी सूटेबल है। And the position of dicot before monocot is correct. दोस्तों इसमें जो डाइकोट की जो पोजीशन है वो मोनोकोट से पहले है, ये बिल्कुल करेक्ट रखा गया है। The, the system was accepted by entire complete जो एंटायर ब्रिटिश एम्पायर है and USA and European countries is herbaria, हर जगह ये एक्सेप्ट किया गया है। उसके बाद आप देखेंगे valuable for identification of seed plant, seed plant के आइडेंटिफिकेशन के लिए काफ़ी वैल्यूएबल क्लासिफिकेशन है। Each plants are describe completely, इसमें सभी प्लांट्स को अच्छे से डिस्क्राइब किया गया है, एक्सप्लेन किया गया है, डिस्कस किया गया है। And the beginning of the system from primitive orders Ranales is correct. इसमें जो है आप देख, आपने देखा होगा इसमें रेनेल्स को सबसे पहले रखा गया है, प्रिमिटिव, जो कि एकदम करेक्ट रखा गया है। तो ये मेरिट पॉइंट्स है, यानी कि इसके गुण वाले पॉइंट, ठीक है, जो कि इसके फेवर करते हैं। डीमेरिट्स या फिर इतना बड़ा क्लासिफिकेशन दिया है इन्होंने, कुछ ना कुछ तो डीमेरिट्स निकल कर आएगा। तो पहला डीमेरिट्स आप नोट करेंगे द पोजीशन ऑफ जिम्नोस्पर्म, इन्होंने जो जिम्नोस्पर्म को बीच में रखा है वो एकदम गलत था, ठीक है। The position of gymnospermy between dicotyledons और मोनोकोटिलिडन्स, ये डीमेरिट्स का पॉइंट बन जाता है। उसके बाद origin of angiosperm is not established, इसके अंदर आप देखेंगे ऑर्गिन ऑफ Angiosperms को डिस्कस नहीं किया गया, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे in monocots ovary position and perianth character is unjustified. Monocots के अंदर जो ओवरी की पोजीशन है, पेरियंथ का जो करेक्टर है वो अनजस्टिफाइड है कुछ ऑर्डर्स के अंदर, कुछ ऑर्डर्स के अंदर इन्होंने जो है इसको इग्नोर किया था। चौथा पॉइंट है दोस्तों पॉलीपेटेली कंसीडर मोस्ट प्रिमिटिव, जो कि एक डीमेरिट पॉइंट्स बन गया। इन्होंने पॉलीपेटेली को मोस्ट प्रिमिटिव माना, जो कि एक डीमेरिट पॉइंट्स बन जाता है। और पांचवा पॉइंट है दोस्तों मोनोक्लेमाइडी कंसीडर्ड आर्टिफिशियल ग्रुप, जो कि एकदम गलत हो जाएगा, डीमेरिट्स पॉइंट बन जाएगा। तो ये है दोस्तों मेरिट एंड डीमेरिट पॉइंट्स, और ये आपको नोट करना है। तो उम्मीद है दोस्तों ये क्लासिफिकेशन आपका कंप्लीट होता है, आपका लॉन्ग क्वेश्चन एक कंप्लीट होता है। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया हो। वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपको और भी इसी तरह की वीडियो चाहिए तो। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।